अगर आपने अब तक इस बुक को परचेस नहीं करा है मार्किट से और आप रेगुलर इस बुक के सभी वीडियो को वाच कर रहे हैं तो ये आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं जी हां बात कडवी है लेकिन बात काफी हद तक सही और सच है अगर आप फानेशल वीक हैं तो कोई बात नहीं तो मैं आप से कहना चाहूंगा कि आप अपने नोट्स बनाते चलें एफोर पेज रखें इसमें जो जो पॉइंट मैं हाइलाइट करके आपको हर एक वीडियो में दिखाता हूँ वो सबब देखिए और उनको पैंडाउन करिए लेकिन जो लोग कैपेबल हैं जो लोग बुक को मार्केट से पर्चेस कर सकते हैं बड़ी असानी से अब वो क्यों पर्चेस नहीं कर रहे हैं मुझे नहीं पता आलस रापरवाई या कंजूसी अगर आप तो दोस्तों आजके इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत का सविधान भाग एक और बुक के बारे जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो बुक का नाम है लुटेट समान्य ज्यान इसमें हम लोग क्या के कबड़ करेंगे टॉपिक आज हम करेंगे सविधान का संक्शिफ्ट इतिह क्या था सविधान बराने की आवश्यक्ता क्यों पड़ी सविधान सभा उसकी उदेशी का एवं प्रस्तावना के बारे में विदेशी स्रोत क्या क्या थे कहां कहां से हमने कौन कौन सी बातों को विदेशों से कौपी करा है और भारती है सविधान की अनुसूचिया क्या कहती और देशी ये रियासतों का भारत में विलाय किस प्रकार से हुआ, कौन सी रियासते एगरी नहीं थी विलाय करने के लिए भारत में, संग और उसका राज्य चेत्र क्या है और राज्यों का प्रगठन किस प्रकार से हुआ, तो हम ये सभी टॉपिक आज डिसकस करेंगे, तो चलिए, सुरू करते हैं, देखिए, 1757 एसवी की पलासी की लड़ाई और 1764 एसवी के बकसर के युद्र को अंगरेजों द्वारा जीत लिये जाने के बाद में क्या हुआ, बंगाल पर बेटी इस्ट इंडिया कंप्री ने सासन कर उस पर अपना सिकंजा कसा, तो दो वार इ सविधान का इतिहास कहना के कनेक्टिड है, पहला क्या है, पलासी की लड़ाई, सैकेंड है आपका बकसर का युद्र, तो दोनों युद्र कब हुए थे, वो वर्ड सापको याद अखना एक्जाम में, अधिकतर आपसे कोई भी वार पोस्त था, जैसे पानी पत का पहला व इस्थापित करी, तो आपको याद अखना है, पलासी का युद्र और बकसर का युद्र, कब हुआ था, 1757 में हुआ था, आपका पलासी की लड़, और आपका क्या हुआ था, 1764 इस्वी को हुआ था, बकसर का युद्र, याद रहेगा, बिल्कुल, अब देखिए, एक एक था, जिसको बोलते है, 1773, इस्वी का रेगिव लेटिंग एक्ट, तो ये क्या कहता है, इसके बारे में हम थोड़ा देख लेते हैं, देखिए, भारत में इस्ट इंडिया कंपनी के कारियों को नियमीत और नियंतन, मसलब उस पे कंट्रोल करने की दिसा में, बेटी सरकाल द्वारा उठाया गया, यह है, पहला कदम था, पहला एक्ट सबसे पहले भारत में कौन सा आया था, तो वो आया था, 1773, और बस, आपको पॉइंट नंबर ए, इसमें याद रखना है, और उसके बाद हम बात करते हैं, इसकी विशेस्ता, विशेस्ता है, पॉइंट नंबर वन हम से कहता है कि इस अधिनियम द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल पद नाम दिया गया, तथा, मुंबई एवं मदरास के गवर्नर को इसके अधीन किया गया, इस एक्ट के तहट बनने वाले पहले गवर्नर जनरल का नाम क्या है, कोशन्स यहां यह पूछता है कि पहले गवर्नर जनल का नाम बताईए तो वो है आपका लॉर्ड वारेंड हैस्टिंग्स पॉइंट नंबर थ्री में बढ़ते हैं टू इतना important नहीं आपको थ्री को इसी तरह से अपने highlight करना है उसमें लिखिए कलकत्ता में 1774 यह आप हैलाइट करिया अपने book में तो इस अधिनियम के अंतरगत क्या हुआ था कलकत्ता में इस वर्स में एक उच्चितम नियाले की स्थापना की गई थी जिसमें मुख्य नियाधिस और तीन अन्य नियाधिस और तीन अन्य नियाधिस थे इसके पर था मुख्य नियाधिस का नाम बताए क्या था तो उसका ना पारवधान किया गया और इस Act के अनुसार कलकत्रा की सरकार को बंगाल, बिहार और उलिशा के लिए भी वीधी बिनाने का प्राधिकार प्रदान किया गया 1784 का PITS India Act क्या कहता है तो ये कहता है कि इस Act के द्वारा दोहरे परसासन का प्रारभ हुआ Court of Directors वेपारीक मामलों के लिए और आपके सकेंड नमर Board of Control मतलब राजनीती मामलों के लिए हस्तशेप करेंगे 1793 East Vika Charter अधिनियम इसके द्वारा नियंतन बोर्ड के सदस्य तो था करमचारियों के वित्तन आदी को भारतिय राजस्म में देने की विवस्ता की गई तो उसमें थोड़ा से ठहराव लिजिए पॉस लिजिए और पॉस लिजिए और आपके सदस्य तो कोई भी अगर आप से प्राने के प्रेक्टिस करेंगे तो तो कोई भी अगर आप सेंटेंस पढ़ रहे हैं जी के का तो उसमें थोड़ा से ठहराव लिजिए पॉस लिजिए और प्रेक्टिस करिए कि उसमें से क्या कोशन बन सकता है जिस दिन ये स्किल्स आपकी डवलप हो गई तो आपका एक्जाम करेक हो जाएगा अब इसके वर करना है आपस में तो आपको टाइम देना पड़ेगा समझना पड़ेगा कि किस तरह से हमको स्टेडी करनी है अठारा सो तेरा इस वी का चार्टर अधिनियम क्या कहता है थोड़ा पढ़ लेते हैं इसके द्वारा क्या हुआ कंपनी के अधिकार पत्र को 20 वर्सों के लिए हाँ दीया गया 20 वर्सों के लिएक इमें क्रेज कर दिया पॉइंट नंबर व writings इसमें है बस उसके बाद में बात करते हैं 1853 का चार्ट अधिनियम तो इस अधिनियम के द्वारा क्या हुआ सेवाओं में नाम जिदगी का सिध्धान समाप्त कर कंपनी के महत्मण पदोग को परतियोगति परिक्षाओं के अधार पर भरने की विवस्ता की गई पहले क्या थे जो भी हायर इस बीथा छाटर अधिनियम के अंत्रगत किस 1853 ईसवी का चार्घर अधिनियम के अंत्रगत यह कहा गया जो भी पध होंगे जो भी वेकैंसी होगी उसके लिए एक परिक्षा कंडक्ट कराई जा Ahora हम बात करते हैं 1858 ईसवी का चार्ट अधिनियम तो भारत का सासन कंपनी से लेकर बेटेस क्राउन के हातों में सौपा गया तो कौन से अधिनियम के अंतरगत सासन जो था कंपनी से लेकर के बेटेस क्राउन के हातों सौपा गया उस चार्टर अधिनियम के बारे में बताईए वो कौन सा अधिनियम था तो वो था आपका 1858 याद रहेगा आपको 1858 बिलकुल याद रहेगा और याद रहना भी चाहिए ठीक है 1861 का भारासासर अधिनियम गवर्नर जनरल की कारे कारणी परिसत का इसमें विस्तार किया गया और विभागिये परणाली का प्रारम हुआ लौड कैनिंग द्वारा किसके द्वारा लौड कैनिंग द्वारा फस्ट और सेगिंड पॉइंट है बस यह देखना आप लोग अब हम बढ़ते हैं 1873 का अधिनियम इस अधिनियम द्वारा यह उपबंध किया गया कि इस्ट अधिनियम के अंत्रगत इस इंडिया कंपनी को कभी भी भंक करा जा सकता था तो यह था आपका अधिनियम 1873 साही उपादी अधिनियम 1876 जी हां इस अधिनियम द्वारा गवर्नर जन्र की केंद्रिय कारे कायानी में छटे सदस्ते की नियुकती कर उसे लोक निर्मान विभाग का कारिया सौपा गया और 28 अप्रेल जी हां 28 अप्रेल 1876 को एक घोशना द्वारा महरानी विक्टोरिया क भारत की समागरी भोशित किया गया 1892 में क्या हुआ था भारत का सासन अधिनियम उसका पढ़ लेजिएगा पर्थक चुना पणाले कि इसमें शुरुवात हुई थी पयारम हुआ था और 1909 बहुत बहुत इंपॉर्टेंट 1909 को बोलते हैं मारले मिंटो सुधार पहली बार मुस्लिम समुदाय के लिए पर्थक अलग से मतलब पर्थिनिधित्व का उपबंद किया गया कौन से अधिनियम के अंतरगत पहली बार मुस्लिम समुदाय के लिए पर्थक पर्थिनिधित्व का उपबंद किया गया जी हां ये कोशन कई बार एक्जाम में पूशा गया है आपके SSC का एक्जाम हो चाहिए आपका कोई LDC का एक्जाम हो या फिर आपतियारी कर रहे हो ग्रेड D के एक्जाम की तो वहाँ पर ये कोशन से इंपॉर्टेंट है 1909 संबंध किस से ये है मुस्लिम के लिए अलग से एक चुनाव पढ़ाली बयाना उसके लिए अलग से चुनाव करवाना मर्दान करना तो ये सब था आपका मारले मिंटो सुधार थोड़ा समपढ़ लेते हैं कि इस परकार इस अधिनियम ने सामप्रदाइक को वैधानिकता परदान की और लौड मिंटो को सामप्रदाइक निर्वाचन के जनक के रूप में जाना गया सामप्रदाइक निर्वाचन के जनक के रूप में किसको जाना जाता है उसका नाम ब इसको बोलते हैं मांतगियू जेम्स फोर सुदार तो इसी वेक्ति ने यह अधिनियम बनाया था तो इसमें क्या था राज्य परिश्यत की सदस्य के संक्या उस्तर में कितनी थी 60 एक्षुलिए अधिनियम था क्या तो पढ़ लेते हैं देखियें केंद्र में दुई सद्रात् राज्य परिशद सेकेंड थी हमारा केंद्रिय विधान सभाव दो भागों में डिवाइट करा गया तो राज्य परिशद इस सद्रिशकर संका कितनी थी साथ जिसमें 34 निर्वाचिर होते थे और उनका कारेकार टोटर पांच वर्सका होता था जबकि विधान सभाव किस विषय सिक्षा उस्तकाले संग्राले इस्तानिय स्वात्सासन चिकिस्स सहता ठीक है और सारवजिंग निर्वाट विभाग आबकारी उद्योग तोल और माप सारवजिंग मनुझों ये सब जो चेत्र थे ठीक है दाना दी आरक्षित विषय का परसासन गवर्नर अपनी कार है कारे परिशत के माध्यम से करता था जबकि अस्तान्ति विषय का परसासन प्रान्तिय विद्यान मंदल के प्रती उत्तरदाई भारतिय मंत्रियों के खाजता था और eco Satana । की शुरुवा नाइटीन थेर्टीफाइब و कि د्वारा क्या वगई गया न्यों सभीत कुझे का सतो था कूं से पाइव टाली कंत हुआ अंत हुअ तो यह था देर्थ आंत हुआ तो ये था 1935 設備 के अक्ट-द्रा इसका स्तमापत हुआ 1935 का भाला ससना अधीनियम क्या कहता है तो ये कहता है आपका आखीश भारती है संग के बारे में बिताता है आपको प्रांति है स्वाध्यत्रता के बारे में इसमें discuss करा गया है तो ये इतने important नहीं है कि इसमें ये है कि अधिनियम में कितनी धाराय थी और कितने परिशिष्ट थे तो 451 धाराय थी और 15 क्या थे इसमें परिशिष्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग संगिय नियाले की विवस्ता तो इसका अधिकार छेतर प्रांतों तथा रियासतों ततक विस्तरत था इस नियाले में केवल एक मुख्य नियादिस और दो अन्य नियादिस की विवस्ता की गई पॉइंट नमबर 5 बेटी संसत की सर्वोच्चता इस अधिनियम में किसी भी परकार के परिवर्तन का अधिकार बेटी संसत के पास था ठीक है किसके बास था बेटी संसत के पास में इसका अधिकार था प्रांती विधान मंडल और संगिय विवस्तापी का इसमें किसी परका अंधर कि जिए, विस्तार वही बाते पड़ लेते हैं मैं इस अधिनियम को भारत से अलत कर दिया 8 और 9. काफी। किश को किस से अलत कर दिया, भर्मा को भारत से इस अधिनियम के अंत्रगद अलत कर दिया। एक पर इस अधिनियम में कितनी धर रहे थी ़ुक की इस अधिनियम कितनी तो इस बुक में पेज बहुत जादा हैं अगर एक एक लाइन को अगर मैं आपको अराम अराम से परवचन के माध्यम से समझाऊंगा तो इसमें क्या होगा वीडियो के लैंथ बढ़ जाएगी और लंबे लंबे वीडियो आप लोग देखते बोर हो जाएंगे तो इसलिए ज अब हम बात करते हैं देखिए 1935 इसवी के भारतिय सासन अधिनियम द्वारा ही सासन होगा इसमें ये कहा गया था अब हम बात करते हैं भारतिय सविधान सभा के बारे में कि पहला जो बैठा कुरी थी वो कब हुई थी इसके बारे में देखिए कैबिनेट मिशन की संसुस् पर भारतिय सविधान का निर्मान करने वाली सविधान सभा का गठन हुआ था जुलाई 1946 S.B. कब हुआ था जुलाई 1946 S.B. में अब देखिए जो अगला पॉइंट है वो ये कहता है कि सविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या कितने थी 389 निश्चित की गई थी जिन में 292 बेटी स्परांतों के परतिने थी चार चीफ कमिशनर छेतरों के परतिने थी एवं 93 जो थी वो भारत के मतलब देशी रियासोतर के परतिने थी चार चीफ कमिशनर ये जो निमेरिक पूसता है आपसे स्टेट PCS के एक्जाम में कई बार पूसता है तो आप इसलिए ये निमेरिक याद रखना लेकिन जो स्टेट PCS के एक्जाम वगरा नहीं दे रहे हैं जो किवल देते हैं स्सी वगरा का DSSB या फिर रेलवे का एक्जाम जिनका पेस्किल थोड़ा कम होता है ग्रेट D या ग्रेट C तो वहां पर आपको याद रखना है 389 ठेक है कुल संक्या कितनी थी 389 उसके बाद हम बात करते हैं मिसन योजना के अंतरगत मिसन योजना के अनुसा जुलाई 1946 सविधान सभा का चुनाव हुआ कुल 389 सदस्तियों में से प्रांतों के लिए निर्धारित करे गए 296 सदस्तियों के लिए चुनाव हुआ इसमें कॉंग्रिस को 208 मिले मुस्लिम लीक को 73 स्थान था और 15 अन्य द लोग के तथा स्विधान सभा की पर्थम बैटर कहां पर हुई थी नई दिल्ली इस्तित कौंसिल चेंबर के पुष्ट अलेबहर में कहां पर हुई थी कौंसिल इसको बुछते है Els चैम्बर के मुष्ट अले धावन में कब हुई थी नौ दिसंबर उननीसनथ्य चलिस को पहली बैटक पहली जो बैठक हुई किसने सोचा नहीं कि हैड कौन बनेगा लेगी तुरंट मीटिंग हुई लोग गैदरींग होने लगी तो लोगा ने तभी तुरंट डिसाइड कर भी इसका दक्ष कौन मनेगा ऐस्ता है दक्ष कुछ टैम के लिए बना दिया डॉक्टर सचीदा सिना को ठीक है अग्जाम में क सभा में संभी नहीं हुए यह अप्छी चाहते थे यहां के हैदरबाद में थे निजाम इनका मानना यह था कि मुझे अलग से तरे देश गोशित कर दिया जाए तो यहां के निजाम नहीं माने काफी मिन्यते करी जब सभीधान बन भी गया लेकिं बीच में बहुत दिक्कत आप चाहों तो वह स्थान का आबंटन किया गया यह चोड़ दीजिया अब देखिए प्रांतों का प्रति निदित मुख्यते तीन परमुख सभुधाय की जिन संक्य के अधार पर विभाजत किया गया सभुधाय मुस्लीम सिख और साधन व्यक्ति सभुधान सभा में बेट सभुधान सभा के सदस्तियों में अनुसूची जंजाती के सदस्तियों के संक्य कितनी थी 33 और महिला सदस्तियों के संक्या भारती सभुधान में कितनी थी 12 महिलाय रिजर्व रहेंगी कितनी रहेंगी 12 तो 11 दिसंबर 1946 इस विक को लॉक्टर रायंदर परसा सभुधान सभ सविधान के प्रारूप पर विचार मिमर्स करने के लिए सविधान सभा द्वारा 39 सगस प्रारूप समीती का गठन किया गया तथा इसके अद्दक्ष के रोप में डॉक्टर भी मराव अमबेड कर को चुना गया प्रारूप कमिटी का अद्दक्ष कौन था तो यह थे डॉक्टर भी मराव अमबेड कर अब देखें क्या हुगा तीन जून 1947 की योजना के अनुखसार देश का बटवारा हो जाने पर भारतिय सविधान सभा की कुल सदस्य संक्याती 324 नियत की गई और जिसमें 335 इस्थान प्रांतों के लिए 89 इस्थान देशी राज्यों के लिए थे देखें इसमें अक्चिली कुछ स्क्रिप कराने के लिए खास नहीं था तो मैंने कम-कम इसमें आपको स्क्रिप कराया है लेकिन भारतिय सविधान अक्चिली टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है तो यहां पर जो बुक में दिया गया है तो आप अगर सारा पढ़ लिए लेक या 31 अक्टोबर 1947 को 31 दिस्वंबर 1947 को सविधान सभाग के सविधान सभाग को अपनी रिपोर्ट पेस करी कब करी थी 21 परवरी 1948 में यह जो वर्ड्स है यह पूछा गया यूपी पेसी जीएस पेपर वन में यह डेट पूछता है अपसे के बार तो आप यह याद अकना देखिए सविधान सभाब में सविधान का परत्थम वाचन कब हुआ था चार नवंबर से 9 नवंबर 1948 इस वी तक चला सविधान का दूसरा वाचन हुआ था 15 नवंबर ठेक है जो 17 अक्टोबर 1949 तक चला और बात करते हैं सविधान सभाब में नवंबर 1949 इस वी तक चला अब देखिए कौन किसके अध्यक्षते इसके बारी में हम बात करते हैं आप से देखिए संचालन समीति का जो अध्यक्षते वो थी डॉक्टर राजंदर परसाद संचालन मतलब भारती है जो सविधान बना था उस समय उसका संचालन किस ने करा जो भी रोग टोक होती थी को और तो ये वाला ओडर वो हते दोक्तव आंदर आन्दर परसाद तो यहां पर आपका इमपार्टन जो है वो है आपका सबसे ज्यादा जो इमपार्टन इरव है आपका Прाव्रूप समय उनता ओने आपने आपको लिकिन均न यह चीज्जा आपन में लगे और सविधान को जब सविधान को जब 26 नवंबर 1949 इस भी को सविधान सबा द्वारा पारित किया गया ठीक है तब क्या था इसमें कुल कितने भाग थे अनुचेद कितने थे अनुसूचिया कितनी थी 22 भाग थे 395 अनुचेद थे और 8 अनुसूचिया थी वर्तमान स चारत पांच चारत आठ नो और साथ तीन सो चौबीस ये सब जो है आपका अनुशेदों को चब्वी समबर उनिस ओड़ेंचास इस वी को ही परवरित किया कर दिया गया मतलब उसको एड़ कर दिया जब किसे से अनुशेद किया हो चब्वी जनवे उनिस सो पचास को लाग हो सब्वाट की अंतिम बैठर कब हुई थी चवी समबर उनिस सो पचास बस यह आपको याद करना है और साथ में आपको याद लगना है क्या भारत के परत्तर मराश्ट पती चुना गया कि सको चुना गया यह चुना गया ता राईंदर प्रसाथ को ली देखिये उसके बाद म यहां पे इतना important नहीं है, यह है third point भारते सविदान के उदेशी का अत्वा प्रस्तावना, तो सविदान के 42 संसोधन 1976 द्वारा इसको संसोधित करा गया, ठीक है, 42 संसोधन कब हुआ था, सविदान के 42 संसोधन 1976 को हुआ था, और इसमें यह सारी उदेशी को बारे में कहा था कि हम भारत के लोग, भारत को एक संपूर्ण, पर्भु संपन, यह सब बाते लिखी गई हैं, तो यह नहीं पूस्ता आप से एक्जाम में की पूरा संदेंस बताईए क्या था, लेकि आपको याद अखना है, कौन सा संसुलन था, यह यह था आपका 42 स्वा, उसके बाद प् कि जहां सविधान की भासा संदिक्द हो, वहां प्रस्तावना विधिक निर्वाचन में साहता करती है, बाकि आप देखें देखें कि 42 स्विधान संसोधन अधिनियम 1976 के द्वारा, इसमें समाजवादी, पंत निरिपेक्ष और राष्ट की अखंड़ता सब्द जोड़ा ग ऐसे सब्दों को इसमें एड करा गया था, ठीक है, और उपर का जो एक पॉइंट मुझे पता है कि यह पॉइंट एक रह गया है, क्योंकि यह इतना नहीं है, फिर भी मैं चाहता हूं कि इस पॉइंट को आप टोटल यहां से यहां तक पढ़ने हैं अपने अब एक बार, य कि हमने अक्चली भारते सब्दान बनाते समय दूसरे देशों से क्या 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 कॉपी करा, ठीक है, सबसे लंबा लिखी सब्दान कि इसका है, भारत का है, तो लिखी सब्दान को दूसरी देशों की जो अच्छा ही बाते थी, अच्छी बाते थी थी, अच्छी बाते थी उस पर महावियोग, उप राश्पति उच्चतम और उच्च नियालों के न्याधिसों को हटाने की विदी एवन वित्यापात हमने कौन से देश से लिए हैं तो आपको ये सभी पॉइंट अच्छे से याद करने हैं ठीक है मौरी कदिकार से अमरीका से संबंदित है हमने यहां से इसको कॉपी करा है अपने सविधान में अपने भारत में यह लागू करा है हमको नहीं पता था पहले मौरी कदिकार क्या होता है तो हमने देखा से अमरीका का सविधान की यार बास्ता में मौरी कदिकार की यह सारी बात ठीक है तो यहां पर भारत का सव्वधान में कुछ इसी तरीके से बना बेटेंसे हमने लिया है क्या लिया है एकल नागरिकता कई बार एकजाम में पूछा गया है तो एकल नागरिकता आपको याद अपनी है इसमें आयरलेंड से लिया गया है नीति नीदिशक्षिद्धान ठीक है बस यह आप याद लखेएगा उसके बाद में आस्टेले से हमने लिया है क्या संवर्थी सूची का पारवधान केंद एवं राज्य के बीच जो संबंध है इसका विभाजन किस सक्ति के धर पे होगा यह सारी बात है हमने इसमें लिया है अपात का बहुत-बहुत- एवं राज्य के बीच में सक्ति का विभाजन इतना इंपरेंट नहीं है बटी यह इंपरेंट जरूरी है कि राज्य पार की नियुक्ति रूस से हमने लिया मौलिक करतव्या देखिए मौलिक करते और मौलिक अधिकार में कंफ्यूज मत होना से एक्टराज अमरीका सबसे ज्यादा पमें क start आवार्मॉरे में लेकारा अधिकार के लिया तो यह जापान के बारे में अपसे नहीं को संभुत आपे retir न करूंट से हमने अट हमने States Serum अफरिका से। अब देखिये भारतिय सव्यदान के अनेक देसी उर विदेसी शुरोहत है लेकिन भारतिय सव्यदान पर सबसे अधिक प्रभाव भारतिय सअसन आधिनियम 1935 का है भारतिय सव्यदान के अनुचे 3.95 अनुचे में से लगबख 250 ऐसे हैं 1935 SP के अधिनियम से या तो सब ले लिए गए हैं या फिर उनमें थोड़ा बद परिवर्टर कर दिया है अगला पॉइंट है भारतिय सविधान के अनिसूची इसमें भारतिय संग के घटक राज्य मतला 28 राज्य है एवं संग सासीद साथ शेत्रों का उल्ले करा गया है पर्थम अनिसूची किसे संबन दित है ये के वर है इंट्रोडेक्शन से किसके राज्य और संग सासीद परजदेश कौन कौन से हैं और सविधान के 69 वे संसूदन के द्वारा दिल्ली को राज्टे राजधानी छेत्र का दर्जा दिया गया दिल्ली अच्छी कोई राज्टे राज्धानी छेत्र है इसका दर्जा इसको प्राप्ट हुआ था 69 वे संसूदन के द्वारा दिती आनुसूची में क्या क्या आता है दूसरी जो अनुसूची है इसमें भारती राज्य वरस्ता के विभिन पता दिक्या रही है आपको देखनी बड़ेगी दूसरी अनुसूची ठीक है तो अनुसूची भहुत सारी थी इन सब के बारे में आप देख लेए ना तीस वी चौथी पांचवी छेटी साथ वी तो यह आप अभी पॉस कर लेजें यहीं पर पॉस करें इस वीडियो को आप पढ़िए एक बा बात करते हैं आठवी मोस्ट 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 इंपोर्टेंट है इसको मैं जरूर पढ़ना चाहूंगा देखिए इसमें क्या था इसमें भारत की 22 भासाओ का उलेक करा गया था और मूल रूप से आठवी अनुसूची में 14 भासा है थी ठीक हैं बाद में यह बढ़ती गई अनुसूची में कितने अधिनिया में 284 और 11 जनवरी 27 में सविधान पीटकेक नेड़ने द्वारा यह इस्तापित किया गया कि नौभी अनुसूची में सम्रीद किसी भी कानून को इस हदार पर चुनोती दी जा सकते हैं कि वह मौली का दिकारों का उलंगन उलंगन करता है इन कानुनों की समिक्षा कर सकता है दस्वी ग्यारवी बारवी देखे देशी रियासतों का भारत में विलाया है देखि रियासत को भारत में सम्मेलित करने के लिए चाहण बला भाक प heps नो तो हैदराबाद वगएर यह सब जूनागड वगएर था ना तो इसका आप एक बार देखना आया वह मैं बच्चों सही कह रहा हूं एक बार वह यूट्यूब में सर्च मारना अभी इस वीडियो को तुरंद बाद है ठीक है ना राज्य सभा या लोक सभा राज्य सभा सविदान के सारा कंसेप्ट के लिए कैसे सविदान बना था किस किसने अर्चने डाली थी अक्चुली कैसे निजाम जूनागड हैदराबाद बहुत ज्यादा मेजर पंगे रहे थे इसमें तो अब देखना बड़ा मज़ा आएगा आपको देखने हैं पक्का देखना ठीक ह पुलीस की कारवाई कहां पर हुई थी यह हुई थी हैदराबाद की रियासत के साथ में वो नहीं माने तो क्या करा उसके उपर मतलब की पुलीस लाठी चार्ज उसकी जंता पर करवाया गया बहुत ज्यादा लहु लुहान हुआता उस टाइम पे संग और उसके राज्ये देखे अनुचेद एक, दो, तीन तो भारत राज्यो का संग है जिसमें 28 राज्ये और साथ क्या है के निसासी परदेश है अब 28 नहीं अब हो चुक है 29 लेटेस कौन सा बना है तिलांगना अब देखे क्या है अनुचेद वन कहता है कि भारत अथार्थ इंडिया राज्यो क संग है राज्यो और उनके राज्ये चेत्र में वे होंगे जो पहली अनुचेद टू भारत की संसत को वीधी द्वारा ऐसे नी बंदनों और सड़तों पर जो वह ठीक समझे संग में नई राज्यो का परवेस तदा उनकी सापना के सकती परदान की गई है अनुचेद तीन क क्याता है कि नई राज्यो का निर्माण वर्तमा राज्यो के चेत्र फल और सीमा या नामों में परिवर्तन संसत वीधी द्वारा कर सकती है तो कौन से अनुचेद में यह कहा गया है कि नया राज्ये बन सकता है राज्ये का नाम परिवर्तित हो सकता है उसकी सीमा में पुछता है जो लेटिस्ट बना होगा वो आप याद रखना है ठीक है अब देखिए नहरू पटेल मतलब की चाचन नहरू की बात कर रहे हैं यहां पर हम लोग सर्दा बलबाई पटेल और सीता रमया ठीक है समयती की रिपोर्ट के बाद में मदरास राज्ये के तेलगु भा गई देखिए राम लो की मिट्टू के बाद परदा मंतरी नहरू ने तेलगु भासियों के लिए एक पर्थक आंदर परदेश गठन की घोशना करी अक्शली सबसे पहरे जो डिमांड आये थी अलग से राज्ये बनाने की भाश्या के अधार पर वो था आपका आंदर देखिए 1953 में इसका गठन हो गया जीनों ने ये मांग रखे कि देखिए तेलगु भासा है हमारी है तो हमको अलग से राज्ये बनाके दो क्यों हमको कम्मिकेशन में बड़ी दिक्क्त आती है आपस में यहां मिक्सब लोग रहते हैं तो आपस में हम लोग अंडर्श्टें ठीक है अब हम बात करते हैं कि राज्ये पुनर गठन आयोग के अधक्ष एक पूरा आयोग बनाया गया जिसका काम था राज्ये का पुनर गठन करना अगर लगती की बात जैन्मन है अलग से राज्ये स्थापिद होना चाहिए तो यह आयोग उस पे काम करता था तो इसके अधक्ष कौनते फजल अली और इसके अन्य सदस्य कौन कौन से थे हिट्देनात कुंजरू और सरदार के एम पाड़ी कर राज्ये पुनर गठन अधिनियम जुलाई 1956 इसमी में पास किया गया और इसके अनुसर भारत में 14 राज्ये और 6 के इसासित प्रदेश स्थापित कि किये गए थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं इसमें देखिए नवंबर 1954 इसमी को प्रांस की सरकार ने अपनी सभी बस्तियां जैसे पांडी चेरी यह सब जो है इस्तान भारत को सौंब दिए मतलब बारत के हवाले कर दिए कि हम ठीक है अपना विलया करने के लिए तेया रहे और 28 मई 1956 इसमी को संबंध में संधी पर हस्ताक्षर किये गए बारत सकार ने 18 दिसंबर 1961 को क्या गया गोवा दमनवे दीप की मुक्ति के लिए पूर्टगालियों के विरुद कारवाई की और उन पर पूर अधिकार इस्तापित कर लिया और 1 मई 1960 को मराठी गुजराती भा राज्य बनाया गया एक नवंबर 1966 में पंजाब को इभाजित करके पंजाब मतलब और हर्याना दो राज्यों में बटवारा इनका हो गया ठीक है ये सब बाती थी कुछ इसका बटवारा कब हुआ कौन सी इसके स्थाफना हुई थी वह सबाप ये पढ़ लेना प्लीस ठीक है ये च्वेड़ी बाते बताने की आपको आशकता नहीं है वीडियो को अभी यहीं पर पॉस्ट कर लेजिए पढ़ लेजिए इसको ठीक है एक नवंबर दो हजार इस विको चतिसगार चबिस वराज्य और 9 नवंबर 2000 को बना उत्तरांचल मतलब उत्राखन इसे बोलते है यूपे के कितने जिलों को काट कर दें उत्तराखन बनाया गया यह कुश्टन जीएस प्रवर में पूछ ले रहा तो वो कितने जिले थे वो तर पर फोर्टीन और 27 वराज्य एवं 15 नवंबर 2000 को जारखन 28 वराज्य बना 29 को बना था अभी मैं आपको बताया था वर्तमा सम अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज इसको लाइक करेगा और आपको जो भी फैंड कमपटिशन के त्यारी कर रहा है उन तक इस वीडियो को शेयर करेगा और अगर आपने सबस्क्राइब नहीं करा है तो सबसे बहले आप जाईए इस चैनल की प्ले लिश् जरूर करना है ठीक है और एक छोटी सी रिक्वेश्ट अगर आप हमारे चैनल पर कॉंट्रिबूट करना चाहते हैं तो पेटिम के मादिम से कॉंट्रिबूट कर सकते हैं पेटिम नम्र आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो बनाने के लिए कुछ पै मेरे बहुत ऑप्सक्रिबूट कर सकते हैं अगर आप का हाथ है तो फायली मिले कहने की किया करना की कि पिल्कुल भी करने की आपने सोचना भी नहीं है ठीक है बस कर पढ़ाई करो अपना सेलक्शन लोग उसके बाद में अगर लगए सही कांट्रिबूट करना तो करिए बन करना मत करना ठीक है जॉब के बाद भी मत करना तो भी चलेगा कोई टैंसन निया ठीक है इसी के साथ में लेता हूं आपसे अलविदा मिलता हूं जल्द एक नए वीडियो के साथ में बाइबाइ टेक अगर पास में तो डिस्क्रप्शिंस बॉक्स में आपको भुक के पर्चेश करने का लिंक दुंगा आप उस पर किलिक करके ओलाइन बॉक को पर्चेश कर सकते हैं बाइबाइ टेक क्यार एंड ऑल दा बेस्ट उन्यती Competition Classes के इस YouTube चैनल में आप सभी का फिर से एक बार हर्दिक स्वागत है Friends, आज के इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे भारतिय स्विधान के बारे में भारतिय स्विधान विस है, सदा भार वन की तरह है जो कभी भी मुर्जाने वालों में से नहीं है इसके सभी Questions चितने Old हैं, वो इतने ही ये सभी Questions गोल्ड हैं, जी हां, Old is Gold तो अप इन सभी Questions को अपने दिमाग की तिजोरी में संजो के रखिए, संभाल कर रखिए एक्जाम में अगर कोई Questions सविधान से पूछा जाएगा, तो उसको समझधारी से आपने उसका आंसर देना है, अपने ज्यान की तिजोरी का लॉक ओपन करना है, और अपना राइट आंसर अपने एक्जाम में दे कर आना है, ठीक है? विद कॉन्फिडेंस, अंडरलाइन रखिएगा, विद कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस तब बढ़ेगा, जब आपकी सब्जेक्ट में पकड़ काफी अच्छी होगी, और पकड़ अच्छी काब होगी, जब आप एक एक बात को बड़े ध्यान से फॉलो करेंगे, और उसके बाद आप लुसेंट वीडियो जीके की प्ले लिश्ट में जाना, और वहाँ पर आपको जो भी वीडियो मिलते हैं, उन सभी वीडियो को तसली से देखना है, यह नहीं कि आपने अभी देख लिया बुक थी, आपके पास में आप पहले बार चैनल पे आ रहे हैं तो फरावर्ड जो स्करों में बस अंडराइं करना सुरू कर दिया, ऐसा नहीं, डेली का एक वीडियो वाच करिये या दो वीडियो वाच करिये बस, और एक वीडियो को कम से कम दो बार प्ले करना, अगर डाडा की कोई टैंसर नहीं है, तो दोसरी बार के अलावा आपने तिसकी बार बिल्कुल भी वीडियो को वाच नहीं करना है, ठीक है, तो ये छोड़ी मोड़ी कुछ गाइडलाइन्स है, मेरे कोडिंग जो अगर आप फॉलो करते हैं, तो बहुत अच्छा आपका रिजल्ट आने वारा है, तो चलिए, सुरू करते हैं आज का अपना ये ट जो अनुच्छेद दिये गए हैं, तो उसमें कौन सी बात का जिक्र किया है, या कौन सी बात का उसमें आपको उल्लेक मिलता है, तो ये है आपका संग एवं उसका राज्य चेत्र, और नागरिक्ता के बारे में कौन से भाग में मिलता है, भाग दो जो है, वो संबंदित कि ठीक है तो फिर आप देखिए कि भाग 3 में कौन से बास का उलेक करा गया है तो भाग 3 में उलेक करा गया है मौलिक अधिकार का ठीक है और मौलिक अधिकार मिलते हैं अनुचेट 12 से लेकर गया 35 के बीच में और नीती, निर्देशक, तत्व ये कौन से भाग से संबंदित है तो ये है भाग 4 भाग 4 का ये काफी important है 4 A देगा आपको एक्जामे कभी-कभी या 4 कह दे सकता है तो ये जो है अनुचेट 51 के किस चीज से संबंदित है कोशन से आप अपसे ये पूछ लेगा एक्जाम में तो आप याद रखेएगा अनुचेट 51 समंदित है मूल करतवय से भाग 5 में डिसकस करा गया है संघ के बारे में और अनुचेट की बात करी जाए तो 52 से लेकर के 151 अनुचेट के बीच में संघ के बारे में ही डिसकस करा गया है हर एक अनुचियत का अपना अलग-अलग का रहे है आप यह अनुचियत चाहें तो आप डीटेल में पढ़ सकते हैं लेकिन आपको एक्जाम के पॉइंड वे से डाइग्ड यही फैक्ट याद रखने हैं बस टेक हैं जो जो मैंने कंप्लीट यालो का रखा है यह यालो बहु कुछ इसकी परासब हों ठीक है देखिए एक से लेकर के 20 भाग यह सभी आपको याद रखने हैं और सबसे जादा जो इंपार्टेंट है मूल करतव्या बहुत इंपार्टेंट है है तो इंपार्टेंट सारे ही ठीक है ना फिर है आपका निर्वाचन राजभासा स्तविध अब हम बात करता है भारतीय नागरिकत एक बारे में भाग दो में अनिशेट पांस से लेकर के 11 के बीच में डिसकस करा गया है लेकिना है था आभि में देखा था तो इसके बारे में थोड़ा सम डीटेल में जाके पढ़ लेते हैं चलिए देखते हैं भारत्य नागरित्ता अधिनियम कब आया, तो नागरित्ता जो अधिनियम था वो 1915 इस्व्य में आया था, और इसके अनुसार क्या था कि किसी एक अधार पर नागरित्ता प्राप्त करी जा सकती है, जैसे जन्म से अगर किसी का जन्म इडिया में हुआ तो उसको क्या मिलेगी भारत की नागरिक्ता मिल सकती है या वंस अगर परंपरा द्वारा नागरिक्ता मिलती है इसमें जैसे कि आप हैं आपका जो भी बेबी होगा तो वो क्या होगा बाइट डिफॉल्ल उसको भारत की नागरिकता मिल जाएगी और भारत के बाहर अन्य देश में चप्वीत इन्युश्व पचास के पश्चाथ जनम लेने वाला व्यक्ति भारत की नागरिकती माना जाएगा यदि उसके जनम के समय उसके मातरपिता में से कोई एक भारत का नागरिक हो एस फूर एक्जांबल जैसे मैं एक एक्जांबल देता हूँ कि आप हैं आपने साधी करी ठीक है ना आपकी पहले जॉब लगी बाहर किसी कंट्री में आप इंडियन के इंडियन हो ठीक है आपने वीजा लगाया टेंपररी बेस पे आप भारत से बाहर चले गए लेकिन आप क्या है इस समय भारत के नागरिक है लेकिन आपकी पतनी क्या विदेशी है अगर आपका कोई भी बिबी होता है तो उसको भारत की नागरिकता मिल जाती है क्यों क्योंकि माता पिता में से कोई भी मतलब की आप क्या है भारत के नागरिक अभी भी है अगर आप भारत की नागरिक्ता कहां की है विदेश की तो बच्चे को भारत की नागरिक्ता नहीं मिलेगे क्यों कि माता पिता ने जब भारत का अधार छोड़ दिया तो बाई डिफर्ट क्या होगा नागरिक्ता बच्चे को भी नहीं मिलेगे ठीक है या तकना आगे हम बात करते हैं नोट की मा बारतिये नागरिक्ता संसोदन अधिनियम कब लाया गया तो इसी लाया गया था है 1986 में और ये अधिनियम क्या क्याता है ये खहता है अच्छी बहुत कोश्चा लेकिन हमको याद अपना Import Point अबराधि करिंद्वारा याँ परदन किजयों संबन्दित व्यक्ति कम आख्युन से कम दस वर सो तक भारत में रह चुका है अगर कोई देशी है भारत नांग रहता है ठीक है पांच वर्स तो कोई विदेशी आकर के भारत में रहाता था तो उसके तुरंद क्या होती थी भारत की नागरिकता मिल जाती थी लेकिन अब ये कितना बढ़ा दिये गया अब ये कर दिया 10 वर्स याद रहेगा 10 वर्स तो कभी-कभी कोशंस अप्चुली जीएस पेपर वन में स्टेट पीसे से एक्जाम में कोशंस पूछ लेता है बड़े से में बहुतर चांसा है पूछने का लेकिन हैं इस से चमशन पूछ लेता है कौना सा जो में नीचा भी आपके लिए हाई-लैट कर रहा हूं ठिक है यह 1986 जम्मु कस्मीर वे असम्ट सहीद भारत के सभी राज्जियों पर लगू होता है ठीक है अब हम बात करते हैं मौलिक अधिकार के बारे में मौलिक अधिकार कहां से कौन से भाग में है भागतीर में है अनुचेर 12 से 35 के बेच में मौलिक अधिकार का डिसकस करा गया है तो दे अधिकार तो है कोई बात नहीं है लेकिन कभी-कभी ये मौलिक अधिकार भी पूरी तरह से क्या होता है इस तगी टैंप्रेरी डिसाइबल कर दिये जाते हैं लेकिन उसमें व्यक्ति का सुछतिंद्रा के अधिकार को छोड़ दिया जाता है ठीक है याद रखना और यह अनु मतलब हटा दिया ठीक है बात कर रहा हूं है संपत्ति के अधिकार की कन्फिजमत होना बात कर रहा हूं है संपत्ति के अधिकार की संपत्ति के अधिकार को हटा दिया असमें से फिर और इसके अंतरकत इसको क्या बना दिया कानूनी अधिकार के रूप में इसको रखा गया तो कौन सा अधिकार है कानूनी अधिकार है तो इस तरह से संबंदित एक कोशन अपके एक्जाम में कई बार पूसता है कई बार तो इसलिए आप इसको ध्यान दीजेगा कि जो संपत्तिक अधिकार है, वो कि मौली का अधिकार नहीं है, पहले था, अब नहीं है भई, आप क्या है यह, अब बन गया है यह कानूनी अधिकार, आगे हम बात करते हैं, देखिए, 1931 इस वी में कराची अधिवेशन, कराची अ लभई पटेल में कॉंग्रेस ने घोशना पत्र में मूल अधिकार की मांग की और मूल अधिकारों का प्रारूप जवाहलाल नहरू ने बनाया था अब अनुशेत 14, 15, 16, 17, 18 ये किस्से समध्नित है तो अनुशेत 14 समध्नित है वीधी के समक्ष सम्ता अनुशेत 15 है धर्म नसल जाती लिंग या जन्म इस्थान के अधार पर भीदवाव को पूरी तरह से क्या कर दिया निसेद कर दिया मतलब ब्लॉक कर दिया कि इस इस चीज के बारे में अगर भी भीदवाव पाएगा तो क्या होगा वो गुनेगार होगा पूरे भारत का उसको सजा मिल सकती है आगे लोग नियोजन के विशय के अफसर में सम्धा मिलनी चाहिए ये कहता है अनुशेत 16, 17 कहता है इस परिश्यता का अंत होना अनुशेत 18 कहता है कि उपादियों का अंत होना चाहिए सेना या विद्या संबंदी संबान के लिए सिवाए अन्य कोई भी उपादी राज्य द्वारा परदान नहीं के जाएगी भारत का खुई नागरी किसे अन्य देश में बिना राश्पती के आग लिया कोई अधिकार सुईकार नहीं कर सकता है यह बात कौन से अनुशेत में कही है यह बात यह अनुशेत 18 में अगर इन केस आप कहीं विदेश में जाते हैं आज मैं आपके भारत से बाहर की यातरा करवा रहा हूं बहुत अच्छी बात है बिना वीजा के लेकिन यह ग्रत बात है ठीक है तो अगर आप बाहर जाते हैं विदेश में कहीं आप ऑस्टेलिया कैनेडा या फिर आप कहीं स्कॉट्लेंड वगरा गए तो वहां पे अगर आपको वहां की कंट्री आपको के सम्मान देना चाहती है आपने वहां पे रहके बहुत च्छा काम करा लोग की सेवा करी या किस व्यक्ति के अनुमति के विना को स्विकार उपादी नहीं कर सकता तो ऐसे ही कुछ आपके लेंग़ई यूज करेगा तो वहे आपका क्या रास्ट्रपती आड़ी पॉरसक्र अनूछेद इंतरगत आता है, आप या रुखन या डथती है, आड़डक्र अजियकट अनूचेद रॉटसक्र कि अंतरगत, आज यह 25. 18 अनुशेत को बोलते हैं इंग्लीज में आर्टिकल स्वात्नत्रता का अधिकार 19 जो भी है A, B, C, D, E, F ये सब क्या है आपके स्वात्नत्रता का अधिकार है ये अक्चली स्वात्नत्रता के अधिकार में इसको संपत्तिक अधिकार बना लिया गया और स्वात्नत्रता कांसे हुआ था? 45 वात्रा सवेधान स्वात्वात्न लिया ये हुआ था 1978 में इसको हटा दिया गया था तो बस याप याद हखना और प्रस्की स्वत्नत्रता प्रस्पोरेंट पॉनट है ये किस बात का उलिक करा गया ओप्शन से संपत्ति कादिकार और ऑप्षिंस भी संग बनाने की सुद्धार ऑप्षिंस सी बोलने की सुद्धार या फिर ऑप्षिंस डी प्रैस की सुद्कंत्रिकार तो इस तरह से आपसे क्या हम इतना इंपर्ण इसमें से प्रिदा पड़ना बढ़ेगा कि अगर आप इंकेस मेंस का एक्जाम तरह सकते हैं और नौत देख सकते हैं एक बार क्योंकि एक एक लाइन पढ़ने में अचली वीडियो की लाइन बहुत बढ़ जाएगे और वीडियो की लाइन जैसे बढ़ जाती है तो आप लोगों के वीव आने बहुत कम हो जाते हैं जब वीव नहीं आएंगे तो ज्यादा दूर तक ये वीडियो पहुंचने बाएगा यूट्यूब में तो इसलिए मैक्सिमम शेर करिए इस वीडियो को आपके जो भी फ्रेंड कमपटिशन के त्यारी कर रहे हैं उन्हें तक इस वीडियो को शेर करने में कंजूसी मत करना ठीक है वर्टसप ग्रूप में आप लोग होंगे तो वर्टसप पे ये लिंक डाल द अब तक नई वीडिया क्या क्या है देखिए भारत की संसद ने 26 फरवरी 1950 को पहला निवारक रियोध अधिनयम बनाया इसका उदिश्य क्या था राष्ट रियोधी तत्रवों को भारत से बिब्कुल अलग फैक देना ठीक है तो देखिए ये पेश्याद दुबार अब बात करते हैं मीशा की मतलब आंतरीक सुरक्षा विरस्ता अधिनयम ये कब आया था ये आया था 1971 में और ये क्या कहता था चबारी से सविदान सुनसुदन जो हुआ था वह था 1979 में इसके प्रतिकूल था और इस कारण अप्रेल को 1979 में यह समाप्त कर दिया तो खिलाल ये इंपॉर्टेंट है और आपको या लगना है विदेशी मुद्रा संदक्षन वे तसकरी निरोद अधिनयम ठीक है तो ये अवधी एक वर्स थी लेकिन इसकी लोकी इसको क्या करा जुलाई दो जुलाई 1984 को एक अध्यादेश के द्वारा बढ़ा दिया गया ठीक है तो इसको दो वर्स के लिए बढ़ा दिया अब फिलाल हम बात करते हैं देखिए यहां पर टाड़ा के बारे में टाड़ा को पता होगा टाड़ा यह वही वाला केस है जैसे कि आपका वो था ना हीरो था संजदत है ना तो उसी के लेकर जो लगा था उसको पर टाड़ा लगा आप श्री आतंगवदी एवां विद्वन सकारी गतिवीदिया निरोधर कानून इसको बोगतर टाड़ा तो टाड़ा के अंतरगद जो था आपका संजदत को लेकर करके उसमें केश चला था तो टाड़ा के अंतरगद इसको इतनी बड़ी सजा मिली अब तो खेर वो भाहर लागया बात लागया तो यह टाड़ा है कि निवारत निरोध व्यस्ता के अंतरगद अब तक जो कानून बने उनमें यह सबसे अधिक परभावी और सइरोधी र्वान है와 कॉन सा है किस नमसे पुकारते है उसको बोगतर टाड़ा ठीक है और थेजंग मा Watson समाप्त कर दिया ताड़ा को आप स्वाप कर दिया लेकिन इसको सजा मिली थी वो 1985 से पहले क्या इसका CT केस था तो इसके विशाब से असको सजा मिली थी, अब हम बात करते है पोटो के बारे में ठीक है पोटो के बारे में पोटो क्या होता, एस एकटूज है 1-इस विखोफ लागो किया गया और पोटो टाडा का अई रूप है ह्यूंध का नया नाम MICH पूतो यह आदकना टाडा नया नाम क्या है पूट यह कई बार आपको एकजाम में पूछ आ जा चुका है तो इसल duas व्याद अगे हम बात करते हैं देखिये सिभ्धानी तो चारों का अधिकार तो ये इतना नहीं है लेकिन आ चलिए आप इसको देख लिजेगा देखना नहीं फिरा आपको पड़ते हैं चलिए ठीगा अब दीगे यहां पर क्या होता है यहां पर सर्वोच नियाले अक्षिली कुछ हमारे रिट जारी करता है मतलब कि रिट निका अब कौन कौन से रिट किस परकार के होते हैं तो हम थोड़ा सा उसके बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा सा बढ़ेंगे ज्यादा नहीं ठीक है इसमें पहला होता है आपका बंदी पर्त्यक्षिकरण यह उस व्यक्ति की प्रात्ना पर जारी किया जाता है जो यह समझता ह कि उसे अवैद रूप से बंदी बनाया गया है अगर आपको आप चल ठीक है आपको नहीं है तो मैं अपना एक्जामबल लेता हूं कि मैं यहां पे रिकॉर्डिंग कर रहा हूं और मुझे को तुरंत पुली सवरे आ करके बंदी बना के ले जाएं तो मैं क्या होगा मैं एक प्रातना जारी करूंगा सर्वोष नियाले पे एक अपील डालूँगा कि मुझे बिना पर्मिशन्स के बिना किसी गलती बताया मुझे को घर से उठा लिया और मुझे को जेल में बंद कर दिया तो ठीक है तो यह उस व्यक्ति की प्रातना पर जारी किया जाता है जो यह सम पर निश्चित समय के अंदर उपस्तित करें वो फिर मुझे को बुलाएंगे मेरे सामने फैसला करेंगे तुरंद और जिसे नियाले बंदी बनाये जाने के कारणों पर विचार कर सकें तो यह कुछ ऐसे एक्जामपर होता है फिर होती है बात परमादेश परमादेश का ल क्या कोई पत्पे बैठा हुआ जैसे कि अगर आप किसी पोश्ट में लग गए लेकिन आप क्या हो रहा है उस पोश्ट के प्रती कोई भी काम नहीं कर रहे हैं तो जब कोई पता दिकारी सारवजी का निर्वान नहीं करता है तो इस पर करके आग्या पत्र के अधर पर पता ऐसा नहीं है अगर आप एक रैपोटेटी पोश्ट में बैठे हुए हैं अगर आई एस रैंक में बैठे हुए तो वहां पे सर्वोश नियाले आपको ये परमादेश भी जारी कर सकता है आई पेस ऑफिसर अगर आपको ये चीजे देखने को मिल सकती है तो आप ये ध्यान लगता है अधिकार परच्छा लेग क्या होता है तो इसके बारे में थोड़ा समपढ़ लेते हैं क्योंकि ये भी काफी इंप्वार्टेंट है जब कोई व्यक्ति है ऐसे पदा अधिकारी के रूप में कारे करने का उसे सब वैधानिक रूप से अधिकार नहीं है ठीक है आ आप मानिए कि किसी बैंक में है और आपका काम है क्यवल क्लेर कल काम ठीक है और वहाँ पर आपको काम दिया जाता है कैशhand का तो वह काम आपका नहीं है लेकिन फिर बी आप वह काम कर रहे हैं तो ऐसे किसमे क्या होगा तो नियाले अधिकार पर अच्छा के आदिश के दो उस व्यक्ति से पूछता है कि वह किस अधिकार से कारे कर रहा है यहां पर है और जब तक वह इस बात का संतोश रब उत्तर नहीं देता तो वह आफिस के अंदर कारिय नहीं कर सकता यहां तक कि लिए लोगे आपको बड़े आगे बिल्कुल बढ़ते हैं आगे राज्ये के नीती निदेशक सिध्धान्त क्या होते हैं तो यह है भागफोर अनुछे 36 to 51 तक यह जो डिपेंड है यह है आपका राज्ये के नीती निदेशक सिध्धान्त अब इसकी पेना कहां से मिली हमको हमने कहां से कॉपी करा है तो यह सभी बाते मैंने पिछले वीडिय के बनाएं मतलब कि हमें जो दूसरी चीजи अच्छी लगी हमने उसको अपने सभीधान में अड़ करते चले गई कि आप अपनी परिसनाल्टी में कुछ चीजे किसी दूसरे की कॉपी करते होंगे ठीक है जीसे कुछ लोग बोलते हैं नमस्तिक कुछ कुछ लोगो बोलते हैं इसे का कुछ अची बातों को कौपी करने में नहीं है अबसमें कि हमारा से बनाया इसे नहीं बनायें वह बनाया पेना ले करके इस डे시 तो बेकि बात कहां से पहुंच जाते है कभी कभी लगता मुझका outta my मेरा कमेंट आएगा कि से आप बोलते हैं तो आपके बात करते हैं आपके बात करते हैं। और इसको कैसी जाट कर nessa आप बारaker क्ससरत खुड़ क्याटा deconst Lauren क्याओ की आपकी जaydń मेरे नहीं है जेव में आपकी जेव में चालीस रुपै तो चालीस रुपए तो आप पड़्ची कितने की कटवारे हैं 40 रुपे की तो अनुछे 40 किस्ते संबंदित है ग्राम पंचायतों के संघटन से ठीक है आगे बात करते हैं देखिए नागरिकों के लिए एक समान सिविल सहीता का संबंद किस्ते दिया गया यह है आर्टिकल 44 संबंदित है इस चिस से और 48 जो संबंदित है वो है आपका क्रेशी एवं पसुपालन संघटन से और उसके बाद जो अनुछे 350 का प्रात्मिक इस तरफ पर मात्रभासा में सिक्षा देना तो यह काफी इंपॉर्टेंट है यह दोने ही इंपॉर्टेंट है हिंदी को पुरसान देना कौन से आर् निर्देशक सिद्धांत में अंतर क्या होता है ठीक है तो देखिए नीती निर्देशक सिद्धांत लिया गया है आयरलेंड से जबकि मौलिक अधिकार लिया गया है कहां से यह लिया गया है से जोकि मौलिक करतवे कहां से लिया गया है इसके साथ में एक चीज़ और एड क जो है वो सविधान के भाग फोर में है जबकि मौलिक अधिकार जो है वो है भाग तीन में यह समाज की भलाई के लिए है ठीक है नीती निर्देशक सिद्धान कि शिच के लिए यह पूरे समाज की भलाई के लिए है जबकि क्या मौलिक अधिकार केवल एक व्यक्ति के लिए ह सम्बंदित है एक व्यक्ति की भलाई करता है मौलिक अदिकार पुरिज समाज की भलाई कौन करता है नीती निर्देशक सिद्धान अब क्या होता है नीती निर्देशक सिद्धान इसे लागू करने के लिए नियाले नहीं जाया जा सकता है लेकिन मौलिक अदिकार का अगर हन पानी होती है तो क्या कर सकता है इंसान नियाले में अपनी दस्तक दे सकता है अपील दे सकता है अब कुछ और देखते हैं और फैक्ट में यह कुछ इंपॉर्ण नहीं है हाँ six number point यह सरकार के अधिकारों को बढ़ाता है यह सरकार के महत्व को घटा देता है जितने अधिकार इंसान को मिलेंगे तो क्या होगा उतने ही सरकार के महत्व क्या होता है घट जाता है तो अधिकारों को बढ़ाता है नीती नीदेशक सिद्धांत जबकि सरकार के महत्व क को घटाएगा कौन घटाता कौन है जी घटाता है आपका मौलिक अधिकार एक्जामपल के तौर पर आप एक ऑफिस में जॉब करते हैं समझ लिए आप ऑफिस के पुरे मौलिक है आप खुद का विजनस है आपने प्रचास लोग हैर कर रख है आपने लोगों को इतने अधिक के लिए उसकर पर कोई भी वियक्ति विना किसी में ऩे बिना कि Zeus को डिये श्यूंब कर की अधीकार सबस्क्राओगे बाहन पर जो अधीकार होगा वोHAगा और अक काम हो जाएगा खतम हो जा यहाँ पर वही काम करती है इस सरकार करका मौलिक अज्यवर को देगी तो उसका क्या होगा महत काम हो जाता है मौली कर्टवे के बारे में बात करते हैं देखिए कि 42 संसोधन जो था वो वा था 1976 को इसके दोरा मौली कर्टवे को सविधान में जोड़ा गया ठीक है पहले मौली कर्टवे अक्चली नहीं थे लेकिन वास्ताम में जोड़ा गया किसमे 1976 में 42 संसोधन हुआ था तो उसके बाद में मौली कर्टवे को जोड़ लिया और इसे कहां से लिया है मैंने अभी आपको बताया तो देखे आ गया रूस के सविधान से इसको कॉपी करा गया है और ये कहां मिलता है ये मिलता है भागफोर में अनिखेद 51 कै में कौन-कौन से करतवे बगर हैं तो आप देख लेना है टोड़ा करतवे गया रहा है कुछ इस प्रकार से सबसेरा इंपॉर्टन जो है वो है आपका प्रात्मिक सिक्षा परदान कौन से वर्ष से कौन से वर्ष सब की जाती है देखिए माता पिता या संदक्षक द्वारा 6-14 प्रात्मिक सिक्षा परदान करना एक है यह है अपका गौन से सदी वर्ष को अपनाया गया है राश्पति- नाम मातर की कारेपाली का है तथा परदा मंतरी क्या है उसका मंतरी मंदल वास्तरी कारेपाली का है अब किसकी उमर कितनी होती थोड़ा देख लेते हैं देखे राश्पती की उमर होती है 35 वर्स की आयो वो पूरी कर चुका और लोग सबा का सदस्य निर्वाचित किये जाने जोग्य व를 होना चाहिए मैं उसके बाद हम बात करते हैं देखे कि राशपती पत्के अउम्मेद्वार के लिए निर्वाचर मन्ड़ के 50 दस्य अधर ञाजर पती है अनुमोद्व होते हैं पहरे राश्टपती कौम थे ग्रेट डी के एक्जाम में कई बार ये कॉश्शन पूछ लेता है अब ये थोड़ा पैटन चींड हो गया है अब पूछता है कि दूसरे राश्टपती कौम थे फिर हम बात करते हैं वी वी गिरी वी गिरी तीन मई 1969 से बीस जुलाई 1969 तक नियाय मोर्ती मोहमद हिदाव तुल्ला बीस मई बीस जुलाई 1969 से 24 अगस ये सब ये डेट दे रखे है ना इन्होंने कारे वाहक राश्टपती के पत पर ये लोग रहे तो ये इतना है पढ़ना इ राश्टपती जीए किन दशाओं में 5 वड़ से पहले भी पद को त्याग सकता है अगर आप राश्टपती बनते हैं देखें मैं आप क्या कर मैं आ रहा हूं आज लिया चलिए आप राश्टपती बन जाते हैं तो क्या हो सकता है आपको महाभियोग के द्वारा हटाय जास यह आर्टिकल कौन सा है यह आर्टिकल 56 एवं 61 महाभियोग के लिए केवल एक ही अधार होता है वो होता है अनिछे 61 पस्त इसमें उल्लेक करा गया कि किस तरह से महाभियोग राश्च्पती पर लगाया जा सकता है उसको हटाया जा सकता है एक तो तब होगा आप अपनी सीट जब चोड़ोगे अगर राश्पती बनने के बाद में या तो उप राश्पती को समधित अपने त्याग पर दे दिया अब लगालो का आपको जट रोगत है फैंली की रिसपोंसिटी बहुत रहत ज्याद है अपर आपर इसमें लेर्टर दे सकते है या फिर महाभियोग के द्वारा आप काम से नहीं करें तो आपको निकाल भी सकते हैं ठीक है तो राश्ट्पती पर महावियोग क्या होता देखिए राश्ट्पती को चौटे दिन दिन पहले लिखी सूचना दी जाती है कि आपके उपर महावियोग लगाया जाएगा कमेटी बैठें कि मेंबर जो पद होता है अगर राश्ट्पती ने पद छोड़ दिया तो उसको क्या होता है छह मेहने के अंदर भरना होता है बरना इंदेसेंस की फिल करना होता है उसके जगह पर कोई दूसरा व्यक्ति के 100 परसन असाइन करना पड़ेगा अपवाइंक में पर दिकी सिक्समापती हो जाती है तो यह वांच तो आपकर पूरे हो गए तो उसके पारिष tu पर बाद में देखिए वही से में 56 वन हाँ थोड़ा पढ़ते हैं इसके बार में देखिए कि किन्टु यदि उसे पूरा करने में कोई विलम हो जाता है अगर नया हाइरिंग नहीं हो पाते है उसके सीट खाली या ते 6 मेने के बाद में तो राज अंतराल नय होने पाए इसलिए यह उपबंद है कि राष्टपती अपने पद की अगधी समाफ्थ हो जाने पर भी तब तक पद पर बना रहेगा जब तक उसका उत्र अधिकारी पद धान नहीं कर लेता ठीक है अगर इन केस पूरे भारत में अमर्जेंसी लग गई है और यह किरिया नहीं हो गाई उस टे राष्टपती का काम तो कुछ पैंडिंग रहेगा ना तो उस काम को पूरा कौन करेगा उप राष्टपती तो राष्टपती के जो राष्टपती के वेतन बहते क्या होते हैं वेतन होता है इसका डेड़ लाग रुपे और बाकी राष्टपती के लिए नौ लाग रुपे वार्सिक पैंशन निधारित करी गई है ठीक है इनको पैंशन कितनी मिलती है नौ लाग रुपे बस उपराष्टपती के बारे में बात करते हैं आप सोचेंगे मैंने इतना स्क्रिप क्यों गरा दिया वहीं स्क्रिप कराना पड़ेगा जो इंपरने केवल हम उतना बढ़ रहे हैं ठीक है धेर नहीं बढ़ना है केवल क्वालिटी पे फोकस करना है उपराष्टपती जो है सविधान के अनुचे 63 के अनुचर भारत का एक उपराष्टपती होना चाहिए और कारेकल कितना को पांच वर्स 35 वर्स के आयो पूरी हो जाने चाहिए और राजी सबग का सदस्य निर्वाचित होने के ये योग्य होना चाहिए कौन को अपना पद ग्रेंड करने से पहले राष्टपती अथवा उसके द्वारा नेउक्त किसी व्यक्ति के समख शबह लेनी पड़ती है और राष्टपती के पद खाली करने पर उप राष्टपती राष्टपती की हैसे से कारे करता है जो मैं अब यदो को बताया था उसमें अब पर्धान मंत्री एवा मंत्री मंदल, most important topic for your exam, सब्धान के article 74 के अनुसार, राश्ट्रपती को उसके कार्यों के संबाधन भी सला देने हेतो, एक मंत्री परिशद होती है, जिसका पर्धान कौन होता है, पर्धान मंत्री, मंत्री परिशद का पर्धान कौन होता है, question mark है, option 4, राश्ट्रपती, उपराश्पती, पर्धान मंत्री या पी, मुख्य निया दिए, तो या दखना कौन होता है, पर्धान मंत्री, और मंत्री परिशद सामुहिक रूप से लोग सभा के परती क्या होते हैं, उत्तरदाई होते हैं, तो मंत्री परिशद जो होते हैं, करनें करते हैं से इसके बाद में लोग सबहां कर उत Steiger योजना आयोंग का फ़स्रम् किया है बता है आपको नीती आयो और नीती की फूर्म क्या है बता सकते हैं। बिल्कुर बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में आप मुझे नीतियायो की फुल फॉर्म क्या है वो लिख करके मत भेजना ठीक है क्योंकि काफी बार ये कोशन में पूछ चुका है उपसे डायर्क आगर आपको नहीं बता तो गूगल में सर्च मालो याद कर लेना उसको फिलाल भ जाना गौरफ की बात है ठीक है इतने साल तक यहां पर 16 साल तक कोई पोस्ट ने मिलती लोगों को सीजेल की ठीक है ना प्राइविटी करते रहते हैं सुबह साम सोचिए 16 साल तक भारत पे परदा मंत्री रहे थे और 9 महीं ने यार कास कुछ दिन और पूरे व्यादरे पू थोड़ी सी बड़ेगी जादा नहीं ठीक है फिर्दा मैनेज कर लो बस सोना मत प्रिश ठीक है पहली बार जब इंद्रा गांधी परदा मंत्री बनी थी तो वह राज्य सभा के सदस्य थी और चरण सिंग एक मात्र ऐसे परदा मंत्री थे जो कभी भी लोग सभा में उपस् इस वर्षक केंद्रिय मंत्री मंधर में रहे थे परदा मंत्री और उनका सबसे लंबा कारेकाल किसक समें उनको टांपे क्या-कया हुआ था तो यह सारी चीज़ions आप एक बार देख लिना पहले हम झो परदा मंत्री थे सबसे लंबा कारेकल रहाज था फिर अम बात करते है कि विस्वनात परताप सिंग ये नाम आपने नहीं सुनाओगा शायद ये भी अक्षिरी पर्धामंत्री थे तो इनकी कुछ विसे बात ये थी कि आई विश्वास परस्ताफ के द्वारा इनको हटाया जाने वाले ये पर्थम पर्धामंत्री थे ठेक है आई विश्वास परस पिर पीवी नरसिम्मा राव पद ग्रहन करने के समय किसी भी सदन के सदस्से नहीं थे सबसा छोटा कारेकाल किसका था ये था अटर ब्यारी बाश्पई जी का भारक के तीन पर्धान मंत्री जैसे जवाहराल नैरु लाला सुरी लाल भाधु सास्त्रे जी स्रीमती इंद्रा उनकी पदावजी के दो द्वरान हुई ये सब सीट पर बैठे हुए थे मत्रब की पर्धा मंत्री थे उसी डैंपेन की रहत हो गए लाल बहादु सास्त्रे की मिर्थी हुई थी 1966 को भारत से बाहर ताशकंद में हुई थी ताशकंद समझोता हुआ था एक्शली आपने दि सब आपको किलिर हो जाएगा अभी कुछी पहले मैं आपको कहा था किया राजय सबा में एक आता था नाटक बड़ अच्छा था वो था आपका सविधान वह भी नहीं देखा तो वह भी देख लेना तो अपना एक संदे निकालो माइंड फ्रेश करने के लिए माइंड फ्र अबन हो दोड़ता है ठीक है मैनाद करता है समार्ड तरीके से तो गधा वाली स्टडी मत करो पुछ लोग होते हैं घंटे-घंटे-घंटे और चॉबिस में बारे बारे जब्स हंटे पढ़ते या रहे हैं पढ़ते या पढ़ते हैं लिए इसा तो प्लीज बच्छो क्वा लाइन इस्टेडी कर रहे तो उसको तीन से चार बार एक दिन में वाच करो देखो पड़ो और उस पर अपनी पकड़ बनाओ गंटों में बढ़ाई नहीं होगी अब हम बात करते हैं फिलाइ संग्या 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 सदस्य संग की एकायों का परतिनीधित करते हैं और राज्य सभा की सदस्यता के लिए उम्र कितनी होनी चाहिए बीस सड़ी तीस वर्स तक होनी चाहिए और इसके सदस्यों का कारेकार छेंवर्स का होता है कितना छेंवर्स का और छेंवर्स के बाद में क्या होता है इसके एक तियाई सदस्य प्रती दो वर्स मना हर दो वर्स में जो होते हैं एक तियाई सदस्य क्या होते हैं सदन से बाहर हो जाते हैं राज्य सभा से बाहर हो जाते हैं कितने एक तियाई परते एक दो वर्स के बाद में इनको रिटायर्मेंट मिल जाती है और भारत का उपराश्ट्र राज्ये सभा अपने सदस्यों में से किसी एक इक को छैज वर्ष लिए उप्ष सभापती निर्वाचित करती है अब बात करते हैं राज्ये सभा जो है यह राज्ये और सदस्यों की संक्या उत्तर परदेश से इये wi जम्मु कस्मीर से है आप चार या रखना इसको और उसके बाद में दिल्ली से तीन और पूंदी चेरी से एक राज्य सभा के पर्थम उप सभापती कौन थे तो ये थी आपके स्री एस वी कृष्णा मूर्ती राओ और देखे क्या होता है कि केवर राज्य सभा को राज्य सभा में उपस्तित तथा मतदान देने वाले सदस्यों में के कम से कम दो तिहाई सदस्यों के भाहमत से अखिर भारते सेवा का सरजन का अधिकार दिया गया है और ये है आपका 312 में पर लिजिए इसको 312 क्या है उसके बाद हम बात करते हैं कि धन विदे के संबंद में राज्य सभाग को खेवल सिफारिसे करने का अधिकार है जिसे मानने के लिए लोग सभाग बाद दिया नहीं है इसके लिए राज्ये सभा को 14 दिन का समय मिलता है कितने डेस का 14 डेस का देखे राश्ट्रपती वर्स में कम से कम दो बार राज्ये सभा का अधिवेशन बुला सकता है आफुद करता है आव दोनों के बिश में मतलब की राज्ये सभा के एक सद्र की अंतिम बैठक तथा अगले सद्र की पर्थम बैठक की में कम से कम 6 माह के बीच का अंक्राल नहीं होना चाहिए और आज ये सभा की पहली बार गठन कब हुआ था 1952 में हुआ था उसकी पहली बैटा कहां पर कब हुई थी यह हुई थी 13 माई 1952 को यह यहलो से जो हालेट कर रखें यह एक्षवी मैंने खुद कर रखें मैं गिरीन से आपको के इंपारिमेंट पॉइंट पर फोकस कर वारा हूं आपको पूरा ही यहलो वाला हालेट करना अपनी बुक पर ठीक है और बुक प्लीज मार्कीट से परचेस करी लो आज ये कल जब निष्चित की गई है और साढ़ सन्क्या पांसो बावन हो सकती है और पांसो तीस सщее राज्यों के निरवाचन चेत्रों में से अधिक्तम बीस सढ़स्य संग्य चेत्रों से होती है अबमें बात करते है राश्रपती जो होता है आंगल भारतिय वर्ग के अधिक्तम दो सदस्यों का मनो नियन कर सकते हैं वरतमान में लोकसवा के सदस्य किसम क्या 545 है और उसके बार में लोकसवा में अनुसुची जातियों के लिए 79 इस्तान तर अनुसुची जन जाते के लिए 41 इस्तान आरक्षित किये गए हैं और ये कहता है अनुसुची जातियों के रिजरवेशन से संबन दित है उत्तर पर्देश में जो आपके सदस्यों की संख्या है वो है असी दिल्ली से साथ पुन्दी चरी से सवन 61 वे सविधान संसुदन 1989 में हुआ था सबसे पहले लखना धियान की कौन सा संसुदन कौन से वर्स हुआ था तो 61 जो हुआ था वो हुआ था 1989 के नुसार भारत में अब तक 18 वर्स के आयू प्राप्त विक्ति को वेसक माना जाता है ठीक है तो वेसक जो हमारी आयू होती है वो होती है 18 वर्स के आयू तक और उसके बाद में आप देखना एक बार कि लोकसभा में अनुसूची जाती और अनुसूची जन जातियों के लिए राज्यवर जन संक्या के अनुपात में जो आरक्षन दिया गया है 330 और 332 के मद्ध है और वर्तमान में 95 वे सविधान संसुधन 29 द्वारा अनुचे 334 में संसुधन कर लोकसभा में अनुसूची जातियां वे अनुसूची जन जातियों के अरक्षन तथा आंगल भारतियों को मनुनित कन्ये संबंदी पारवधान को 2020 पत के लिए बढ़ा दिया गया है तो फिलाल बस यह रखना कि 25 द्वार सविदान संसुधन कब हुआ था और यह किस से संबंदी था एक्जाम में बस रहड़ यह पूशेगा लोकसभा की सदस्यता के लिए अनिवारी योगिता क्या होनी चाहिए वेक्ती भारत का नागरी कोना चाहिए पच्चीस वर्स यह इस से अधिक इसकी आयो होनी चाहिए और लोकसभा का अधिक्तम कारेकाल होता है पांच वर्सक का और परधामंतिर के प्रामर्स के अधार पर राश्पती के द्वारा लोकसभा को समय से पहले भंग किया जा सकता है और यह अब तक कितनी बार हुआ है यह हुआ है आठ बार लोकसभा को समय से पहले ही भंग करा गया है कितनी बार? आठ बार और 1976 इसमें में लोकसभा का कारेकाल दो बार एक एक वर्स के लिए बढ़ाया गया था ठीक है? कितनी बार बढ़ाया गया था? दो बार सविधान के अनुचेद 108 में संसत के सयुग्द अधिवेशन की विवस्ता है संसत की सयुग्द अधिवेशन की विवस्ता कौन से अनुचेद में है तो यह है अनुचेद आपका 108 और सयुग्द अधिवेशन के अधिक्षिता कौन करता है लोकसभा के अधिक्ष के द्वारा यह के जाते हैं और धन विध्यक के संबंद में लोकसभा का नेर्णे अंतिम होता है किसका नेर्णे लोकसभा का नेर्णे क्या होता है अंतिम होता है कौन से विध्यक के रूप में धन विध्यक के संबंद में लोकसभा जो बोलेगी वो फाइर डिसीजन होगा सबको फॉलो क के अनुसार लोकसभा स्वैम ही अपने सदस्यों में से ठीक है एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष का निर्वाचन करती है अब हम बात करते हैं लोकसभा के पर्थम अध्यक्ष कौन था तो पहली बार जो थे वो थे आपका गड़े स्वासुदे मावलंकर ठीक है लोकसभा और उपाध्यक्ष का नाम भी अक्जाम में पूछ लिता है तो आपको नाम भी उपाध्यक्ष का भी याद रखना है अनंत सयनम चहत्रवल के दश्दीकष्पूर्ण से सबसे बड़ा लोकसभा छेठे लद्दाक मतलब जो कहां पर हैं जम्मू कस्मीर में और सबसे चोटा जो है वो है आपका लक्षदीव यदि कोई सदस्य सदन के अनुमति के बिना, साथ दिन के अभधी से अधिक समय के लिए सदन में अनुपस्तित रहता है उपस्तित नहीं होता है तो उसकी क्या होगा सदस्यता समाब्त कर दी जाती है साथ दिन जैसे आप स्कूल में पढ़ते थे ना जैसे टीचर कहते थे अगर बिना बताये चार दिन शुट्टी करें तो भाई आप तेरा में नाम कर दूंगा स्कूल से टीची अपने घर ले जाई हो तो ऐसे कहते थे ना तो यहां पर क्या होता है यहां पर 60 दिन की अवदी मिलती है तो 60 दिन के अंदर एक ना एक बार वहाँ पर उसको प्रेजेंट होना पड़ेगा ठीक है अब हम बात करते हैं भूत पुर्व संसत अधस्यों के लिए पैंशन विवस्ता पैंशन पहले नहीं मिलती थी अक्षुरी लेकिन 1976 से लागू हो गई उनकी पैंशन तो बच्चो आज के इस वीडियो में बस क्यों इतना है और इस चैनल पर आपको और भी बहुत कुछ मिलेगा धेर सारी किताबों की complete वीडियो जी हां प्ले लिश्ट में जाईए और इन सभी बुक के वीडियो का लाग उठाईए ठीक है और बुक को मार्केट से पर्चेस कर लेना आगे ने बोल रहा हूं और मार्केट पास में नहीं हो तो आप डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में किलिक कर सकते हैं और वहां से भी आप बुक को पर्चेस कर सकते हैं अमेजन के थ्रू ठीक है पर्चेस करेए हालेट करिए और ध्यान से बढ़िया रिवीजन जरूर करना और अगर यह वीडियो आपको पर पसंद आया हो तो प्लीज को कर दो ठीक है इस लिंक को आप शेर कर दो आप भी पढ़िये औरों को भी आगे बढ़ने का पूरा पूरा मौका दिजिए ठीक है इसी के साथ लेता हूं आपसे अलविदा मिलता हूं जल्द एक नए वीडियो के साथ में बाई बाई टेक केर एंड गुड नाइट शाहद आपका वीडियो देख रहे हैं बाई बाई टेक केर